कृपा हो। गरीबी किसी को पसंद नहीं है। देखो, गरीबी में जीना बड़ा ही दर्दनाक होता है, दुखदाई होता है। तो गरीबी को दूर करने के लिए क्या करना चाहिए, मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पर भगवान शंकर स्वयं अपने मुख से माता पार्वती जी को बता रहे हैं। भोले बाबा मैया पार्वती जी को बताते हैं कि देवी, एक रुद्राक्ष आता है, 7 मुखी रुद्राक्ष, जिसका नाम है अनंक। ध्यान से सुनिएगा, 7 मुखी रुद्राक्ष जिसका नाम है अनंक। अगर व्यक्ति इस रुद्राक्ष को धारण करता है तो कंगाली खत्म हो जाती है। अब 7 मुखी रुद्राक्ष थोड़ा महंगा होता है। 7 मुखी रुद्राक्ष अगर मिल जाए तो आप जरूर घर में लेकर के आए। 7 मुखी रुद्राक्ष के दर्शन मात्र से गरीबी खत्म हो जाता है। 7 मुखी रुद्राक्ष धारण करने से दरिद्रता नाश हो जाता है। कभी कभी व्यक्ति कर्ज में डूब जाता है, एक कर्जा चुकाया फिर दूसरा कर्जा आ गया, दूसरा चुकाया फिर तीसरा कर्जा बढ़ गया। घर चलाना है, गरीबी है, पैसा नहीं है, कंगाली है, दरिद्रता है, पैसों की कमी है, कर्जा लिए बिन काम नहीं चल रहा है, व्यक्ति अत्यंत परेशान। व्यक्ति तब ज़्यादा दुखी होता है अगर व्यक्ति को बहुत ज़्यादा परेशानी हो, पैसों की कमी हो, मन की इच्छा पूरा ना हो जाए तो व्यक्ति अत्यंत दुखी हो जाता है, टूट जाता है। और जिसके ऊपर कर्जा हो जाए वो तो रात में चैन से सो भी नहीं सकता। कर्जा बहुत ज़्यादा दुखदाई है। आज Sankar ji माता पार्वती को कहते हैं, जो व्यक्ति 7 मुखी रुद्राक्ष धारण करता है उसके घर में कंगाली नहीं आती, दरिद्रता नहीं आती। तो व्यक्ति को 7 मुखी रुद्राक्ष धारण कर लेना चाहिए, कर्जा खत्म हो जाएगा। दरिद्रता को नाश करने के लिए इससे बड़ा वरदान कोई और है ही नहीं। अगर आपने धारण नहीं किया है, कौन कौन धारण करे? घर में 5 लोग हैं, 7 मुखी रुद्राक्ष एक ही मिला है, बहुत महंगा मिला, सब कोई धारण तो नहीं कर सकते। तो आप एक काम करो, अपने पूजा मंदिर में 7 मुखी रुद्राक्ष को रखिए और उसके बाद में रोज सप्तमुखी रुद्राक्ष को आप पूजन करें। और आप व्यापार में जा रहे हैं, किसी काम से बाहर जा रहे हैं, तो रुद्राक्ष का आप दर्शन करें, भगवान शंकर का चिंतन करें, भगवान से प्रार्थना करें। और ऐसा करके आप काम में जाते हैं तो भी आपको कार्य में सफलता मिलेगा।
जिसके घर में 7 मुखी रुद्राक्ष होगा उसका वैभव ईश्वर की तरह हो जाता है। सप्तमुखी रुद्राक्ष का महिमा अपने आप में बड़ा महान है। देखो, ऐसा भी आप कर सकते हैं, 5 मुखी जो रुद्राक्ष होता है ना, उसके माला में 7 मुखी रुद्राक्ष का एक ही रुद्राक्ष आप उसमें मिला लें। जैसे पंचमुखी रुद्राक्ष का माला है, उसमें सप्तमुखी रुद्राक्ष सुमेरु के रूप में, जो भी आप अपने भाषा में बोलना चाहते हैं, लकेट बोलते हैं या फिर कुछ भी बोलते हैं, आप एक सप्तमुखी रुद्राक्ष को उस माला में मिलाएं और उसको धारण करें। ऐसा करने से दरिद्रता नाश हो जाती है। तो अगर आपको भी मिल जाए तो 7 मुखी रुद्राक्ष जरूर धारण करें या फिर जरूर अपने पूजा घर में अवश्य रखें। प्यार से बोल दीजिए ना।
राधे।